सर क्लास ट्वेल्थ के एग्जाम्स ओवर हो चुके हैं और अब हमारा सपना है सीए बनने का। अब सीए बनने के सपने के अंदर सबसे पहला जो स्टेप आता है वो आता है CA Foundation. तो अब आप हमें बताइए कि CA Foundation की तैयारी हम किस तरीके से स्टार्ट करें, किस तरीके से आगे कंटिन्यू करें, क्योंकि अभी अभी हमने क्लास ट्वेल्थ के एग्जाम दिए हैं, तो किस तरीके से हमें चीजों को उठाना चाहिए कि हमारे लिए कुछ फायदेमंद हो, क्योंकि कुछ टॉपिक्स हमने कुछ पढ़े होंगे। तो जी हाँ, अब हम आज की वीडियो में शेयर करने वाले हैं आपके साथ कि किस तरीके से आपको अपकमिंग अटेम्प्ट के लिए CA Foundation की स्टार्ट करनी है जर्नी, जब आपके क्लास ट्वेल्थ के एग्जाम ओवर हो चुके हैं, क्लास ट्वेल्थ को आप पढ़ चुके हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ठीक है जी, अब बात करें अगर क्लास ट्वेल्थ के साथ CA Foundation के अंदर क्या करना पड़ेगा, क्या और कैसे करना पड़ेगा। उससे पहले फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ जो भी क्लास ट्वेल्थ के साथ CA Foundation का एग्जाम देने वाले हैं। अब देखो, यहाँ पर CA Foundation एक अपने आप में प्रोफेशनल एग्जाम है और क्लास ट्वेल्थ अपने आप में भाई एक अच्छा खासा यहाँ पर आपको मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि यहाँ पर आपके ऊपर प्रेशर होता है कि एक अच्छे स्कोर करना है यार क्लास ट्वेल्थ के अंदर। ठीक है जी, अब यहाँ पर आपको लेके चलना है साथ में क्लास ट्वेल्थ को और साथ में CA Foundation को। ठीक है जी, तो बहुत सारी चीजें यहाँ पर CA Foundation के अंदर इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाला सिलेबस भी होता है। ठीक है जी, इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाला CA Foundation के अंदर, और क्लास ट्वेल्थ तो आपको प्रिपेयर करना ही है। तो इसके अंदर हम सबसे पहले बात करने वाले हैं यार कि CA Foundation में क्या सिलेबस है, कहाँ कहाँ मेरे को सेम चीजें करनी है और कहाँ कहाँ मेरे को अलग अलग चीजें करनी है। तो आपको जैसे कि पता है CA Foundation के अंदर पता चार सब्जेक्ट है। First one is accounting, second is law, third one is quantitative aptitude, बोले तो maths stats LR, and fourth one is business economics. चारों के चारों जो सब्जेक्ट हैं वो हंड्रेड मार्क्स के हैं। शुरू के जो दो पेपर हैं वो सब्जेक्टिव हैं और बाकी के दो पेपर ऑब्जेक्टिव हैं, बोले तो एमसीक्यू है। ठीक है जी, अब बात को समझे अगर हम, तो ज्यादातर जो कॉमर्स बैकग्राउंड वाले हैं उनके लिए बेटा अकाउंट्स पहले से पढ़ी है आपने। इसके अलावा अगर मैं बात करूं मैथ्स बैकग्राउंड वाले हैं, उन्होंने quantitative aptitude, maths stats LR भी पढ़ा है और बिजनेस इकोनॉमिक्स वो भी पढ़ी है। ठीक है जी, अब कुछ बच्चे होंगे नॉन मैथ्स बैकग्राउंड वाले, उनके लिए यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, बट हर एक बच्चे के लिए, चाहे वो नॉन मैथ्स का भी हो, अगर वो कॉमर्स बैकग्राउंड से है तो ये दो सब्जेक्ट से तो हर कोई बच्चा वाकिफ है। जो मैथ्स बैकग्राउंड से है वो तीन सब्जेक्ट से वाकिफ है, बट हाँ ये वाला सब्जेक्ट तो हर एक के लिए नया है। अब जरा समझते हैं अकाउंट्स की अगर सबसे पहले बात करें तो अकाउंट्स में क्या है। तो देखो अकाउंट्स में ना बहुत सारे टॉपिक्स आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाले मैच कर जाएंगे। तो आपको यहाँ पर अब जब स्टार्ट कर रहे हो आप अपनी स्टडीज, तो मैं आपको कहूंगा सबसे पहले ना जब भी आप स्टार्ट कर रहे होते हो सबसे पहले देखो कि क्या सिलेबस है, उसके अंदर मेरे को क्या करना है, कैसे करना है। तो मैंने आपको यहाँ पर देखो बाइफर्केट कर दिया है। देखो अगर हम बात करें सबसे पहले अकाउंट्स के अंदर आते हैं यहाँ पर basic concept, basic concept accounting क्या है और रेवेन्यू क्या है, एक्सपेंडिचर क्या है, इस तरीके से। तो वो आपने इलेवन ट्वेल्थ में ही पढ़े, यहाँ पर आपको सबसे पहले चैप्टर वही देखने को मिलता है। उसके अलावा journal, ledger, trial balance, subsidiary, cash book, तो ये आपने इलेवंथ और ट्वेल्थ में पढ़ा था। इलेवंथ के अंदर स्टार्ट ही हमारी यहीं से हुई थी सर। ठीक है जी, हाँ जी सर। उसके अलावा BRS, bank reconciliation statement, bill of exchange, ये वाले टॉपिक पढ़े हुए हैं। इसके अलावा बेटा रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर, ये टॉपिक आपने पढ़े हुए हैं इलेवंथ और ट्वेल्थ में। ठीक है जी। डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन के अंदर यहाँ पर एक अमोर्टाइजेशन आ जाएगा, वो नया है आपने, बट जिसके पास भी इलेवंथ ट्वेल्थ में अकाउंट थी उसने टॉपिक पढ़े हुए हैं। फाइनल अकाउंट्स, फाइनल अकाउंट्स भी पढ़ा हुआ है। एनपीओ, पार्टनरशिप, पार्टनरशिप के अंदर यहाँ पर जो है आपका fundamental of partnership, goodwill valuation, admission, retirement, death, resolution, ये सब है।
Issue and forfeiture of share. तो ये वाले चैप्टर्स आपने पढ़े हुए हैं, बट मैं ये नहीं कह सकता कि पढ़े हुए तो यार आपको सब कुछ आता है। आप क्या करिए, अगर आप CA Foundation को अपनी क्लास ट्वेल्थ के साथ चालू करना चाहते हो तो अपने अकाउंट्स को सबसे पहले उठाओ और इसके अंदर ये वाले जो टॉपिक्स है ना, इनको अच्छे से पहले इलेवन ट्वेल्थ का रिवाइज कर लो, अपने पास जो नोट्स पड़े होंगे, आपके जो क्वेश्चन प्रैक्टिस है, और उसके बाद ना आईसीए मॉड्यूल को रेफर कर लो। आईसीए मॉड्यूल में जो भी क्वेश्चन है सिर्फ उनको देख लो कि यार उसमें क्या डिफरेंस है और क्या अलग है, कौन कौन से कंसेप्ट यहाँ पर एक्स्ट्रा है। देखो क्लास ट्वेल्थ और इलेवंथ में टॉपिक मैच हो रहे हैं, बट ये नहीं है कि आप हंड्रेड परसेंट मैच हो गया है, क्योंकि यहाँ पर प्रेजेंटेशन का तरीका डिफरेंट है, क्वेश्चन पूछने का तरीका डिफरेंट है, तो उन सब चीज़ों के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, तो यहाँ पर टाइम लगाना पड़ेगा। इसके लिए मैं आपको कह सकता हूँ कि आईसीआई मॉड्यूल, CA Foundation के अंदर आईसीआई मॉड्यूल को रेफर करिए। आईसीआई मॉड्यूल के अंदर जो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस हैं और इलस्ट्रेशंस हैं, इसके अलावा आरटीपी, एमटीपी, पास एग्जाम, इनको गो थ्रू कर लीजिए एटलीस्ट उन वाले चैप्टर्स के अंदर जो आपको आते हैं। तो इलेवंथ ट्वेल्थ का सिलेबस उठा के रिवाइज करिए अकाउंट सबसे पहले, यहाँ पर जो आपको कॉमन दिख रहा है उसको उठा के रिवाइज करना चालू करो, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है जी। ICA module, RTP, MT past exam के क्वेश्चन, जब आपने अपने कंसेप्ट अपने नोट देख लिए, उसके बाद इनके ICA module, RTP, MTP past exam के क्वेश्चन। अब आपको लगेगा कि सर ये तो मेहनत हो रही है, तो इसके लिए आप हमारी परफेक्ट प्रैक्टिस बुक भी रेफर कर सकते हैं। परफेक्ट प्रैक्टिस बुक के अंदर क्या है, ICA module, RTP, MTP past exam के क्वेश्चन की बेस्ट मर्जिंग है। अगर कोई चैप्टर जैसे फॉर एग्जांपल रेक्टिफिकेशन है, अगर आप आईसीए मॉड्यूल के सारे question RTP, MTP past exam करने जाएंगे तो सिर्फ और सिर्फ रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर के अंदर ही पचास से पचपन साठ क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक है। बट हमारी परफेक्ट प्रैक्टिस में इस चैप्टर के देखने के मिलेंगे आपको बीस से पच्चीस क्वेश्चन। क्यों? क्योंकि जो आपके रिपीटिशन वाले क्वेश्चन थे वो क्या कर दिए गए, मर्ज कर दिए गए और बता दिया गया भाई ये क्वेश्चन ना पांच दफे आ रहा है। तो आप परफेक्ट प्रैक्टिस बुक करते हैं तो आपको उसके अलावा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है किसी भी चैप्टर के लिए, सिर्फ इनके लिए नहीं, हर एक किसी चैप्टर के लिए perfect practice book is the bible for all CA community students. तो आप परफेक्ट प्रैक्टिस बुक को रेफर कर सकते हैं इसके लिए, ठीक है जी। अब सबसे पहले आपने क्या करा, सबसे पहले इलेवन ट्वेल्थ वाले टॉपिक्स को उठा के देख लिया अच्छे से, ठीक है जी। उसके बाद आपने क्वेश्चन प्रैक्टिस या तो ICA module, RTP, MT past exam या फिर परफेक्ट प्रैक्टिस, ठीक है जी। हाँ जी, वो आपकी कॉल है कि आपको कैसे करना है। तो आपने ये कर लिया, आपको दिखेगा अच्छा खासा सिलेबस हो गया है, ठीक है, और ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ी, इलेवन ट्वेल्थ के साथ आराम से मैनेज कर सकते हो। तो ये होता है एक तरीका। इसके अलावा जो आपको नए टॉपिक पढ़ने पड़ेंगे हर एक बच्चे को इलेवन ट्वेल्थ के साथ, तो देखिए आपने पहले इन्वेंट्री ए एस टू नहीं पढ़ा है, वो आपको यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा, ठीक है जी। इसके अलावा एमोर्टाइजेशन, डेप्रिसिएशन आप पहले पढ़ चुके हैं। एमोर्टाइजेशन बेसिकली इंटेंजिबल एसेट्स पे डेप्रिसिएशन को एमोर्टाइजेशन कहते हैं, वो आपको यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अकाउंट फ्रॉम इनकम्प्लीट अकाउंट ये आपको पढ़ना पड़ेगा। Redemption of preference shares, redemption of debenture, bonus issue, right issue and dissolution. Dissolution अगर आपने पढ़ा भी है तो उसके अंदर भी कई सारे थोड़े से नए कंसेप्ट हैं, जैसे इंसॉल्वेंसी, पीस मिल डिस्ट्रीब्यूशन, इस टाइप के। तो ये वाले टॉपिक्स आपको नए पढ़ने पड़ेंगे, बट इन वाले टॉपिक्स को तो आप कर सकते हो ना। तो पहले इनको इन पे मेहनत करो, क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, तो आपको लगेगा एक अच्छा खासा सिलेबस हो रखा है। उसके बाद आपको इसमें करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अकाउंट्स को हम इस तरीके से डील कर सकते हैं और तरीका वही रहेगा। सबसे पहले कंसेप्ट समझा, कंसेप्ट समझने के लिए आप किसी भी लेक्चर्स को रेफर कर सकते हैं। अगर आपने हमारा अकाउंट से रखा है नाइन पॉइंट जीरो तो उसके अंदर आपको सब कुछ मिल जाएगा, लेक्चर्स मिल जाएंगे, लाइव क्लासेस मिल जाएंगी, पीपी बुक मिल जाएंगी और टेस्ट पेपर मिल जाएंगे। देखो मेरी आपसे दरख्वास्त ये रहेगी, जो भी आप चैप्टर कर रहे हो ना, सबसे पहले कंसेप्ट, क्वेश्चन प्रैक्टिस और उसके बाद टेस्ट अगर आपने कर लिया और उसे चेक करा लिया तो बिलीव मी वो चैप्टर वहीं पर हंड्रेड परसेंट पक्का हो जाता है।
तो अकाउंट्स की बात हो गई। अब लॉ तो भाई साहब आप सबके लिए नया ही है, है ना। तो लॉ के अंदर मैं ये नहीं कह सकता कि आपने पहले पढ़ा है, हर एक बच्चे के लिए नया है, ठीक है जी। यहाँ पर Indian regulatory framework, Indian contract act सबसे बड़ा है कि यहाँ पर एक से डेढ़ महीना लग जाता है ज़्यादातर बच्चों को जो स्टार्ट में करते हैं और जिनके पास टाइम होता है थोड़ा सा। उसके अलावा sales of goods act, partnership, LLP, negotiable instrument act, ये वाले एक्ट्स हैं। आपको लगेगा सर ये तो सिर्फ और सिर्फ छह चैप्टर हैं तो ये तो हम हमसे कर लेंगे, नहीं बेटा ऐसा नहीं है। देखो लॉ के अंदर आपको क्या करना है, लॉ के अंदर ना हर एक बच्चे को कंसेप्ट तो समझ आ जाता है, बट लॉ के अंदर फिर भी हर एक को फोबिया क्यों है, क्योंकि यहाँ पर ना लॉ मांगती है हमसे राइटिंग प्रैक्टिस। रोज की थर्टी मिनट्स की राइटिंग प्रैक्टिस जिसने बना ली आदत, लॉ उसके लिए सबसे द बेस्ट सब्जेक्ट होगा और सबसे ज्यादा स्कोरिंग भी कह पाएंगे आप अगर आपने लॉ के अंदर राइटिंग प्रैक्टिस की आदत बना ली तो। तीस मिनट की राइटिंग प्रैक्टिस जिसने आदत डाल ली उसके लिए लॉ हमेशा ऐसा रहेगा कि यार ये तो सबसे आसान मेरे लिए सब्जेक्ट है, ठीक है। जिनको थ्योरी अच्छी लगती है उनको आसान रहेगा, बट यहाँ पर लिखने की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी थर्टी मिनट्स। इसका सिर्फ एक ही मूल मंत्र है जो हमको मैंने आपको बता दिया, थर्टी मिनट की राइटिंग प्रैक्टिस रेगुलर, और क्वेश्चंस के लिए आप परफेक्ट प्रैक्टिस बुक को रेफर कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। लेक्चर्स तो आपको बताइए, आप यूट्यूब से देखते हैं, कहीं लेक्चर आपने ले रखा है या हमारा नाइन पॉइंट जीरो भी ले रखा है, उसके अंदर आपको सब कुछ मिल जाता है, ठीक है जी। तो वो भी आप देख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। मैं इसके अंदर अब ये नहीं बोल सकता कि आप ये पढ़ लो या ये पढ़ लो, क्योंकि आपके लिए सब कुछ नया है, आपको स्टार्ट यहीं से करना है, इंडियन रेगुलेटरी फ्रेमवर्क या फिर इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से। थर्ड सब्जेक्ट आ जाता है हमारा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जिसके अंदर मैथ्स, स्टैटिस्टिक्स एंड एलआर। अब यहाँ पर बच्चों को दिक्कत आती है, कौन से वाले बच्चों को, जिनका मैथ्स बैकग्राउंड है और जिनका नहीं है। जो जिनका मैथ्स बैकग्राउंड है उन्हें शायद इतनी दिक्कत नहीं है, बट होता है उनको भी दिक्कत हो। तो जिनको भी दिक्कत है ना, मैं उनको हमेशा कहता हूँ भाई साहब आप स्टैटिस्टिक्स से चालू करिए। इसमें क्या चैप्टर है, measure of central tendency, measure of dispersion, ठीक है जी, correlation regression, correlation and regression, index number, ये आपको पहले करने हैं, इंडेक्स नंबर, ठीक है जी, स्टैटिस्टिकल डिस्क्रिप्शन ऑफ डाटा, इस तरीके से। तो आप ये चैप्टर्स कर सकते हैं। उसके बाद इसके अंदर आपका सैम्पलिंग है, स्टैटिस्टिकल डिस्क्रिप्शन ऑफ डाटा, ये तो कर ही सकते हैं। उसके बाद प्रोबेबिलिटी थ्योरेटिकल थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो जिनको मैथ्स का फोबिया है वो स्टैटिस्टिक्स से चालू कर सकते हैं, या फिर एलआर, चार चार छोटे छोटे चैप्टर हैं, जैसे कि नंबर सीरीज, ठीक है, तो बच्चों वाले चैप्टर है बिल्कुल, number series, direction test, direction test, sitting arrangement and blood relation, sitting arrangement and blood relation. तो ये चार छोटे छोटे चैप्टर हैं इसके अंदर। तो जिनको भी मैथ्स का फोबिया है ना, मैं अपना क्वांट से फोबिया है भाई साहब, देखो चालीस नंबर का ही आना है, बीस नंबर का ही आना है और चालीस नंबर का ही आना है। तो खाली पीली यहाँ से फोबिया से अच्छा है ना कि पहले मैं स्टैटिस्टिक्स पे मेहनत कर लूँ, उसके बाद एलआर पे मेहनत कर लूँ। उसके बाद अगर मैं बात करूँगा मैथ्स की, तो यहाँ पर देखो फर्स्ट चैप्टर है आपका ratio proportion indices logarithm, ratio proportion indices and logarithm. तो ये चैप्टर आसान है और ये आपका स्कोरिंग भी है, तो सबसे पहले आपको यही करना है। इसके अलावा इक्वेशन है, हाँ जी इक्वेशन है, इसके अलावा अगर मैं बात करूं आपका टाइम वैल्यू ऑफ मनी, जिसके आप हम कहते हैं आप क्या, mathematics of finance, mathematics of finance. तो बेटा अगर आपको मैथ से थोड़ा सा भी डर लग रहा है और आपको लग रहा है यार मैं सिर्फ इंपॉर्टेंट कर लूँ, तो सबसे पहले आपका रेशियो प्रोपोर्शन डाइसी लॉगरिथम और मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस कर लेना। इसके अलावा यहाँ पर permutation and combination sequence series वाले चैप्टर्स हैं, ठीक है। बे, बेसिकली यहाँ पर आपके जो चैप्टर्स है ना वो है तो अभी इलेवंथ वाले, इलेवंथ और ट्वेल्थ वाले, ट्वेल्थ वाले के अंदर मैं बात करूँगा तो सिर्फ और सिर्फ जिसकी मैथ्स अच्छी है ना उसको फायदा कहाँ हो सकता है, उसको फायदा हो सकता है हमारे डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन में। बाकी अगर आपकी मैथ्स थोड़ी ठीक ठाक भी है और आपके पास चाहे आप नॉन मैथ बैकग्राउंड के बच्चे भी हैं, तब भी भाई साहब मैथ्स के अंदर आपको घबराने की जरूरत क्यों नहीं है, क्योंकि टेंथ तक के मैथ्स के चैप्टर है यार। ये देखो ना, रेशियो प्रोपोर्शन टेंथ से पहले ही पढ़ा था ना, फिफ्थ से सिक्स में पढ़ा होगा। इक्वेशन भाई साहब टेंथ से पहले पढ़ के आ चुके हैं। Time value of money sir fourth fifth के अंदर सीखते थे, ठीक है। बस हाँ थोड़े से क्वेश्चन यहाँ पर बढ़ जाएंगे, वो थोड़ा सा अच्छा लेवल हो जाएगा, बट है तो आपका टेंथ से पहले का मैथ्स ना, परमुटेशन कॉम्बिनेशन सीक्वेंस सीरीज, तो बच्चों वाले चैप्टर में कोई दिक्कत परेशानी है नहीं इसके अंदर। तो मैथ्स स्टैट्स एलआर में जिसको भी फोबिया है भाई स्टैटिस्टिक्स एलआर इनसे चालू कर सकते हो। और आपके पास अगर लग रहा है कि यार मेरी ना मैथ्स एल आर ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं, अभी जो क्लास ट्वेल्थ के साथ चालू करना है भाई एल आर उठा के कर लो, तीन चार पाँच दिन से ज़्यादा नहीं लगेगा। देन स्टैटिस्टिक्स उठा लेना और देन मैथ्स उठा लेना, ऐसे कर लो। अगर मैं बात करूँ बिजनेस इकोनॉमिक्स, तो भाई साहब बिजनेस इकोनॉमिक्स भी आपने पढ़ा हुआ है, यहाँ पर बेसिक इंट्रोडक्शन है, इकोनॉमिक्स क्या है। उसके अलावा डिमांड एंड सप्लाई चैप्टर हर कोई बच्चा पढ़ के आ रहा है इलेवन ट्वेल्थ के अंदर। थ्योरी ऑफ प्रोडक्शन एंड कॉस्ट ये भी आप पढ़ के आ रहे हो, तो इलेवन ट्वेल्थ वाले चैप्टर हैं। बिजनेस साइकिल आपके लिए थोड़ा सा नया हो सकता है। इसके अलावा डिटर्मिनेशन ऑफ डिफरेंट मार्केट्स ये भी आप अपने ट्वेल्थ में पढ़ते हो। नेशनल इनकम ये भी आपका मैक्रो का पार्ट है। Public finance, money market, international trade, Indian economy eleventh में पढ़ते थे बच्चे, ठीक है ना। तो मैक्सिमम यहाँ पर आपको जो सिलेबस देखने को मिलेगा इकोनॉमिक्स का वो भी आपको देखा देखा मिलेगा। तो इसके अंदर क्या करना है, इसके अंदर क्या करना है, कंसेप्ट को करा, कंसेप्ट करने के बाद आईसीए मॉड्यूल के क्वेश्चन को दूर कर लेना, और इसके अलावा इसकी परफेक्ट प्रैक्टिस बुक जरूर देख लेना। इसकी परफेक्ट प्रैक्टिस बुक के अंदर हमने जो आपके कौन से क्वेश्चन डाले हैं, जो आपके परफेक्ट प्रैक्टिस में जो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डाले हैं ना, उसके अंदर ये भी बताया है कि जैसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो उसके अंदर जो ऑप्शन सही नहीं है वो क्यों नहीं है। तो उससे क्या होता है, आपको ना उस एमसीक्यू की प्रैक्टिस के साथ साथ आपको एक कंसेप्ट की अंडरस्टैंडिंग बिल्ड हो जाती है। मैथ्स स्टैट्स एलआर की अगर मैं पीपी की बात करूंगा तो मैथ्स स्टैट्स एलआर की पीपी में खास क्या है, मैथ्स स्टैट्स एलआर की पीपी में ये है खास कि भाई साहब पचास साठ क्वेश्चन के अंदर आपको पूरे चैप्टर के हर एक चैप्टर के हर एक टाइप के यूनिक क्वेश्चन आ गए कि अगर आपने वो कर लिया ना तो उसके अलावा कोई क्वेश्चन दिखने को नहीं मिलेगा आपको। तो ये है पीपी बुक की खासियत। तो आप पीपी बुक को रेफर कर सकते हैं अपनी तैयारी के लिए। इसके अलावा अगर आप कोर्स को ही लेना चाहते हो तो CA Foundation 9.0 के अंदर आपको पीपी बुक के साथ साथ परफेक्ट एनालाइजर यानी कि चैप्टर वाइज टेस्ट, हर एक चैप्टर के दो दो मिनिमम टेस्ट, तीन तीन टेस्ट आपको मिल जाते हैं जिसको हमारी फैकल्टी चेक करके देती है, तो आपकी तैयारी एकदम बढ़िया हो जाती है। तो ये तो हमने समझा कि यार सिलेबस क्या है, क्या इलेवन ट्वेल्थ के साथ कैसे। तो फिर अभी जो आप स्टार्ट कर सकते हैं वो अकाउंट्स के साथ और इकोनॉमिक्स के साथ कर सकते हैं, क्योंकि आप पढ़ के आ रहे हैं या आप पढ़ भी रहे हैं तो अकाउंट्स का इलेवन ट्वेल्थ का सब्जेक्ट उठाया, इलेवंथ और ट्वेल्थ के अंदर जो यहाँ पर कॉमन टॉपिक है उनको उठाया, पढ़ना चालू कर दिया। ऐसे इकोनॉमिक्स इलेवन ट्वेल्थ के जो टॉपिक्स हैं उन्हें उठाया, पढ़ना चालू कर दिया, उनके पीपी के क्वेश्चन देख लिए, आईसीए मॉड्यूल के क्वेश्चन देख लिए। अगर वैसे पीपी कर रहे हो तो आईसीए मॉड्यूल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अकाउंट्स एंड इकोनॉमिक्स, या कोई बच्चा चाहता है यार मेरे पास टाइम है, मेरा ट्वेल्थ की ना तैयारी पूरी हो गई है, तो आप अपने पॉइंट को भी उठा सकते हो।
बट जिसकी ट्वेल्थ की तैयारी चालू नहीं हुई है, ट्वेल्थ की तैयारी पूरी नहीं हुई है, वो अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स के साथ करिए। डेली आपको कुछ नहीं करना भाई साहब, आपको ना दस बारह घंटे देने की जरूरत नहीं है। आप टाइमली स्टार्ट कर रहे हो तो आप तीन से पाँच घंटे भी अगर आप अभी भी दोगे ना अपने CA Foundation को, और मैंने आपको बता दिया यहाँ पर आप अकाउंट्स के सब्जेक्ट को अगर टाइम दोगे तो वो तो ट्वेल्थ के अंदर ऑटोमेटिकली जा रहा है ना, तो फायदा हो गया। ऐसे ही इकोनॉमिक्स के अंदर जो चैप्टर हमारे वहाँ पर भी और यहाँ पर भी है, हम उसको फाउंडेशन के लिए भी पढ़ रहे हैं और ट्वेल्थ के लिए पढ़ रहे हैं, तो वहाँ पर भी फायदा हो रहा है ना। तो सबसे पहले जो आपकी कॉमन चीज़ें है ना, उन कॉमन चीज़ों को अपने फाउंडेशन लेवल पर भी तैयार कर लो और ट्वेल्थ के लिए भी तैयार कर लो, तो कहीं भी नुकसान नहीं होगा, फायदा हो जाएगा, उसमें कोई दो राय नहीं है। बट हाँ, मेहनत करनी पड़ेगी यार ट्वेल्थ के साथ, और तीन चार घंटे पाँच घंटे एक फाउंडेशन को देना एक अपने आप में एक बड़ी चीज़ है। कंसिस्टेंसी यहाँ पर मेंटेन करनी पड़ेगी आपको। सिर्फ और सिर्फ ये नहीं करना कि कंसेप्ट की अंडरस्टैंडिंग बिल्ड कर ली, आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है। क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए ICAI module, RTP, MTP, past exam, या फिर the best one is perfect practice. क्यों, मैंने आपको बता दिया भाई साहब, आपको बेस्ट मर्जिंग मिल जाती है, इसके अलावा कुछ करने की जरूरत नहीं है। आपको यहाँ पर डिफरेंट रिफ्रेशर्स की तरफ जाने की जरूरत नहीं है। जैसे आपको क्लास ट्वेल्थ जरूरत पड़ती है, यहाँ पर भाई साहब जो पेपर आता है वो 99%, 99% आपका ICAI module, RTP, MTP past exam से आता है, उसकी बेस्ट मर्जिंग आपको मिल जाती है हमारी पीपी बुक में। तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ वहाँ पर आंसर की सिमेट्री मिल जाती है, पीपी बुक के साथ आपको इसके वीडियो सॉल्यूशन मिल जाते हैं, तो इसलिए हम पीपी बुक पे इतना फोकस कर रहे हैं। बाकी आपको अगर लगता है कि यार नहीं मेरे को तो किसी बुक की भी जरूरत नहीं है, तो बिना बुक के आप वैसे भी कर सकते हैं ICAI module, RTP, MTP past exam के थ्रू। तो बताने का यही मकसद है, देखो करना आसान है, हम यहाँ पर आपके लिए रेगुलर वीडियो लाते रहेंगे। आपको जो भी दिक्कत आती है आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। तैयारी तो इसी तरीके से होनी है और मेरे को उम्मीद है कि आप ये कर पाएंगे, क्योंकि आपने वीडियो एंड तक देख ली। तो आजकल मेरे को पता है वीडियो एंड तक देखना अपने आप में एक बहुत बड़ा टास्क है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप ये तैयारी बहुत अच्छे से करने वाले हैं और अपनी क्लास ट्वेल्थ के साथ CA Foundation को आप फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, all the best, bye bye, take care, जय Shri Shyam, thank you so much.